नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता टीम Pariksha Plus की ओर से आप सभी का एक बार फिर से Pariksha Plus चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम लोग मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। कुछ दस क्वेश्चन रहेंगे आप आज की वीडियो में जो कि आपके प्रीवियस ईयर से डायरेक्टली उठाए गए हैं। ठीक है, आपको बेस्ट अप्रोच बताई जाएगी। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को में आखिरी तक बने रहिएगा। आखिरी तक आप ज़रूर इसमें से कुछ अच्छा सीख के ही जाएंगे। उससे भी पहले आप सभी को बता दूं कि हमारे Pariksha Plus चैनल पर सुपर टेट, यूपी टेट और सी टेट के बैच लॉन्च किए गए हैं। ठीक है, बहुत ही मिनिमम फीस आपकी रखी गई है। सुपर टेट का बैच आपका आठ सौ निन्यानवे में प्रोवाइड किया जा रहा है, यूपी टेट का चार सौ निन्यानवे में और सी टेट का भी चार सौ निन्यानवे में। अगर आप सभी बिल्कुल भी इंटरेस्टेड हैं तो आप इन नंबरों पे कॉल कर सकते हैं। कॉल करके आप सारी जानकारी ले सकते हैं और डेमो लेकर बैच में इनरोल हो सकते हैं। अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर, करते हैं। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है कि six four seven one three five में सात और तीन के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा। अब स्थानीय मान कैसे निकालते हैं ये आप सभी को पता होना चाहिए, और अगर नहीं भी पता है तो मैं आप सभी को अभी बताती हूँ। Six four seven one three five, सात का स्थानीय मान आपको निकालना है तो सात लिख लेंगे और सात के बाद जितने भी अंक हैं उतने आप जीरो लगा देंगे। ठीक है, ऐसे ही आप तीन का निकाल लेंगे, तीन लिख लेंगे और तीन के बाद आपका पाँच है तो एक जीरो लगा देंगे। दोनों का अंतर पूछा है आपसे, तो सात हज़ार में से आप जैसे ही तीस को माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि सिक्स नाइन सेवन ज़ीरो, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है आपका कि किस राशि पर आठ महीने का आठ महीने का ब्याज six point two five percent की दर से thirty seven point five zero हो जाएगा। ठीक है, आठ महीने का बोला है इन्होंने। आपका जो साधारण ब्याज वाला फॉर्मूला होता है क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए। एस आई बराबर P into R into T upon hundred. जो आपका टी होता है ये वार्षिक होता है आपका, ये आप सभी को पता होना चाहिए। यहीं पर बच्चे गलती कर देते हैं, आठ महीने का इन्होंने बोला है वो डायरेक्टली आठ रख देते हैं और आपका आंसर मैच नहीं करता है। ठीक है, तो आप आठ महीने को पहले तो आप ईयर में चेंज करेंगे, तो आठ महीने को जब ईयर में चेंज कर लेंगे तो बारह से भाग देंगे तो चार दूनी आठ, चार तीन बारह, दो बटे तीन वर्ष आपका यहाँ से हो जाएगा। ठीक है, अब आप फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। एस आई आपको दिया है thirty seven point five zero equals to P आपको निकालना है, आर आपको दिया है सिक्स पॉइंट टू फाइव और आपका टी है दो बटे तीन गुणा सौ कर देंगे हम, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब पॉइंट से पॉइंट काट देंगे आप। 25 से अगर 625 काटेंगे तो 25 बार जाएगा और 25 से ये काटेंगे 25 एकन 25, 12 बचेगा, 25 पंचे 125, 50, ठीक है। अब 25 से एक बार फिर से काट देंगे, 25 छिक्का 150, दो से आप इसको काट देंगे तीन बार जाएगा। अब आपका P की वैल्यू कितनी आ गई, तीन गुणा तीन गुणा सौ, यानी कि नौ सौ रुपये आपकी P की वैल्यू यहाँ से आ गई जब आपने पूरा इसको सॉल्व किया। नौ सौ आपका ऑप्शन नंबर बी में है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि क्वेश्चन नंबर थ्री में आपकी थोड़ी सी मिसप्रिंट हुई है, मैं इसको सही कर देती हूँ, ये दस कुछ नहीं है आपका। सोलह ग्राम सोने में कितना तांबा मिलाया जाए कि सोने और तांबे का अनुपात पाँच अनुपात दो हो जाए। सोने और तांबे का अनुपात आपसे पूछा है। सोलह ग्राम सोना आपको ऑलरेडी बताया गया, तांबे का हमें निकालना है, ठीक है, तांबे का हमें निकालना है, तो हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, सोलह एक्स मान लेंगे तांबे का अनुपात और पाँच अनुपात दो आपका ऑलरेडी दिया हुआ है सोने और तांबे का अनुपात। अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू यहाँ से जैसे ही निकालेंगे तो क्या आएगी आपकी पाँच बटे दो, यानी कि x बराबर आएगा बत्तीस बटे पाँच। अब बत्तीस बटे पाँच को सॉल्व करेंगे तो पाँच छिक्का तीस, पाँच चौको बीस, यानी कि सिक्स पॉइंट फोर ग्राम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका थर्ड का राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। फोर है आपका कि एक समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है। देखो समबाहु त्रिभुज क्या होता है, तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। जब तीनों भुजाएं बराबर होती हैं इसलिए इनका तीनों कोण भी बराबर होते हैं, जो कि आपके सिक्सटी डिग्री के होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा फोर्थ का। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे इन्होंने पूछा है कि सॉल्व करना है आपको, आसान सा सवाल है। एक सही एक बटे दो प्लस ग्यारह सही एक बटे दो प्लस एक सौ ग्यारह सही एक बटे दो प्लस एक हज़ार एक सौ ग्यारह सही एक बटे दो, इसको सॉल्व करना है आपको। सबसे पहले आप क्या करेंगे, भिन्न में चेंज कर लीजिए। दो एकन दो और एक तीन बटे दो प्लस तेईस बटे दो हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस एक तेईस प्लस दो सौ बाईस और एक दो सौ तेईस बटे दो plus two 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 three by two, इन सबको ऐड करिए, दो तो आपका एलसीएम हो जाएगा। अब ऐड कर लीजिए, इकाई इकाई का पहले अंक कर लीजिए, फिर बाद में सारे कर लीजिए। तीन दूनी छः, तीन तिका नौ, तीन चौको बारह, एक हासिल पे जाएगा, दो एक तीन, तीन दो पाँच दो सात, फिर दो और दो चार बचेगा और यहाँ से दो बचेगा। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, दो एकन दो, दो दूनी चार, तीन छः और दो छंग बारह, वन टू थ्री सिक्स आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स है आपका इन्होंने एक इक्वेशन आपको दे दिया हुआ है। क्या इक्वेशन दिया है ए और बी के लिए? ए इंटू बी की वैल्यू दी है इन्होंने, A square plus B square minus A B दिए। अब इन, इन्होंने आपसे नौ, नाइन इंटू टेन की वैल्यू पूछी है, तो ए की जगह आप नौ रख दीजिए, बी की जगह दस रख दीजिए। तो ए की जगह नौ रखेंगे तो ए स्क्वायर यानी कि नौ निम इक्यासी प्लस बी स्क्वायर यानी कि सौ माइनस दस नमई नब्बे। अब एक सौ इक्यासी में से नब्बे घटाएंगे तो कितना आपका आ जाएगा? नाइन्टी वन। नाइन्टी वन आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी में, इसलिए आपका सिक्स का सी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन है आपका, किसी कस्बे की जो जनसंख्या है वो आपकी साठ हज़ार से बढ़ के पैंसठ हज़ार हो गई है, तो इन्होंने प्रतिशत वृद्धि आपसे पूछी है। प्रतिशत वृद्धि कैसे निकालेंगे? पहले तो आप ये चेक करिए कि कितनी बढ़ गई है, तो साठ हज़ार से पैंसठ हज़ार हुई है, यानी कि पाँच हज़ार जनसंख्या बढ़ी हुई है। इनिशियल आपकी क्या थी? इनिशियली आपकी थी साठ हज़ार जनसंख्या, ठीक है। तो पाँच हज़ार बटे साठ हज़ार गुणा सौ कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगी और आपका एक जीरो से एक जीरो यानी कि पचास बटे छः, पचास बटे छः की मतलब हो जाएगा पच्चीस बटे तीन। पच्चीस बटे तीन को जब आप आ, सही भिन्न में रखेंगे तो आपका हो जाएगा आठ सही एक बटे तीन। आठ सही एक बटे तीन यानी कि आठ का चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन। आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट आपसे इन्होंने बोला है कि चालीस व्यक्ति तीस दिन में दो सौ किलोग्राम चावल खाते हैं, तो कितने दिन में तीस व्यक्ति पाँच सौ किलोग्राम चावल खाएंगे? इसका आपका सीधा सा फॉर्मूला होता है M one into D one upon W one बराबर M two into D two upon W two, ठीक है। एम वन यानी कि चालीस व्यक्ति तीस दिन में खा रहे हैं दो सौ किलोग्राम चावल। अब तीस व्यक्ति कितने दिन में खाएंगे? एक्स दिन में पाँच सौ किलोग्राम चावल। काट दीजिए आप आराम से, तीस से तीस काट दीजिए, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, दो से बीस जाएगा, तो आपकी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बीस पंचे सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा आपका एट्थ का। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि किसी आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई में पचास प्रतिशत और बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई है, ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल कितने गुना बढ़ जाएगा? गुना में पूछा है। अब आपको बताती हूँ कैसे सॉल्व करेंगे इसको। इसका सीधा सा फॉर्मूला होता है x plus y plus minus x y upon hundred, यानी कि अगर आपकी वृद्धि हो रही है तो आप प्लस में वैल्यू ले लेंगे, अगर आपकी चीज़ घट रही है तो आप इसको माइनस में वैल्यू ले लेंगे, ठीक है। लेकिन हमारी लंबाई भी बढ़ रही है, चौड़ाई भी बढ़ रही है, तो हम दोनों प्लस में लेंगे। पचास प्लस वाई की वैल्यू ट्वेंटी हो जाएगी प्लस एक्स इंटू वाई यानी कि पाँच दूनी दस और एक हज़ार हो जाएगा अपॉन हंड्रेड। दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे हमारे, पचास बीस सत्तर दस अस्सी, अस्सी परसेंट तो ये बढ़ गया।
अब आपको बताते हैं इसमें कैसे सॉल्व होगा, ये कितने गुना बढ़ जाएगा, इन्होंने ये पूछा है। देखिए सबसे पहले जो हमारा क्षेत्रफल होगा वो कितना होगा, सौ परसेंट होगा। अब अस्सी परसेंट और बढ़ गया, कितना हो गया हमारा क्षेत्रफल, एक सौ अस्सी परसेंट हो गया। एक सौ अस्सी परसेंट को आप सॉल्व कर लीजिए। जब एक सौ अस्सी परसेंट को आप सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, परसेंट से सौ का भाग चला जाएगा ना, परसेंट हटाएंगे तो एक जीरो से एक जीरो, दो नेम अठारह, दो पंचे दस, यानी कि नौ बटे पाँच। नौ बटे पाँच को आप क्या लिख सकते हैं, पाँच एकन पाँच चार, नौ बटे पाँच, या नौ बटे पाँच, ये पाँच है, ठीक है। अब आपका एक सही चार बटे पाँच ये वैल्यू है, पाँच एकन पाँच चार, नौ बटे पाँच, आपका ऑप्शन नंबर बी नाइन्थ का सही हो जाएगा। यहाँ से बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछा, सामान्य मनुष्य के शरीर का ताप आपका दिया है इन्होंने कितना, थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपसे इन्होंने बोला है कि फ़ारेनहाइट पैमाने पैमाने में कैसे ये ताप निकालेंगे, ठीक है। अब आपको मैं इसका फॉर्मूला बताती हूँ, फॉर्मूले से ये तुरंत आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, सी माइनस सी, एक सेकेंड, सी माइनस जीरो बटे पाँच बराबर F minus thirty two, F minus thirty two upon nine, ठीक है। आप वैल्यू रख देंगे, आप सी की वैल्यू आपको दी है थर्टी सेवन अपॉन फाइव बराबर एफ की वैल्यू आपको निकालनी है F minus thirty two upon nine. अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे बताती हूँ आपको। सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, सी अपॉन कितना आया था आपका यहाँ पे, C upon C minus zero बटे पाँच आया था, यानी कि सी की वैल्यू आपको दी थी thirty seven, thirty seven upon five equals to F minus thirty two upon nine, ठीक है। नौ की गुणा पहले आप इसमें कर लीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, नौ तीन सत्ताईस और छः सात छः तेरह तैंतीस बराबर फाइव एफ माइनस पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, ठीक है। फाइव एफ की वैल्यू आ जाएगी आपकी, ये ऐड हो जाएगा इसमें तीन छः तीन नौ और चार एक तीन और एक चार। एफ की वैल्यू कितनी आएगी, पाँच निम पैंतालीस, चार पाँच चालीस, यानी कि तीन बचा पाँच छिक्का तीस, ninety eight point six degree Fahrenheit, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ से टेंथ का राइट हो जाएगा। तो ये रहे आपके आज के दस सवाल। I hope आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आए होंगे और आपने कुछ अच्छा सीखा होगा। तो बात कर लेते हैं कि अब लास्ट में हमारा क्या बचा है। आ, आपको सभी को पता है कि आप हमारी Pariksha Plus टीम पर एल टी ग्रेड पर का भी हमारा कोर्स चल रहा है, जो कि आपका सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हैं तो आप इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं और यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। तो I hope आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।